नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. तो लास्ट वीडियो यानी प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव पे मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि क्या हमें वॉल्यूम वन का रिवीजन स्टार्ट करने में जा रहा हूं, क्या आप सब इसके साथ सहमत हैं? आप सभी का बहुत ही पॉजिटिव रिप्लाई आया, बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया। हंड्रेड प्लस से भी ज़्यादा कमेंट्स हैं और उससे भी ज़्यादा इसमें बार बार मेरे को पर्सनली इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी और व्हाट्सएप पे भी डीएम कर करके, टेलीग्राम पे भी डीएम कर करके बोला गया कि सर जल्दी जल्दी हो सके स्टार्ट करें। तो जैसा मैंने प्रीवियस जो वीडियो था हमारा उसमें मैंने एक चीज़ बोला है कि वॉल्यूम टू का जैसे ही सारा का सारा प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो जाता है, मतलब जो पंद्रह प्रैक्टिस सेट हैं ये सब कंप्लीट हो जाने के बाद फिर हम लोग जो है वॉल्यूम वन का रिवीजन स्टार्ट करेंगे। आप सभी का पॉजिटिव रिस्पॉन्स है, बस ऐसे ही अपना सपोर्ट और प्यार हमारे साथ बनाए रखें, हमारे चैनल के साथ अपना बिलीव बना के रखें। आपके दरोगा बनने की राह में जितनी ज़्यादा हमारे ओर से कोशिशें हो सकती हैं हंड्रेड परसेंट हम हम लोग आपको सपोर्ट करेंगे, मेहनत हम करेंगे, बट आपको भी हमारे साथ मेहनत करना होगा, ठीक है। चलिए तो आज हम देखेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स, ठीक है, जिसे कट ऑफ मार्क्स होगा सेवेंटी टू। उम्मीद करता हूँ आप सब उसको टच करेंगे। और चूंकि लॉकडाउन लग गया है, मतलब आई मीन एग्जाम्स कैंसिल हो रहे हैं, पार्शियली लॉकडाउन्स लग रहे हैं, तो इस चक्कर में आप प्लीज़ होपलेस नहीं होएं, अपने पढ़ाई को नियमित रूप से जारी रखें, क्योंकि आप जब तक प्रैक्टिस में नहीं रहेंगे आपसे एग्जाम नहीं क्रैक होगा। तो अब आप सोचोगे कि दोबारा से डेट आएगा तो फिर हम पढ़ेंगे, तो उसमें बहुत लेट हो जाएगा। तो वैसा नहीं करना है, अपने आप को प्रैक्टिस में रखना है, है ना। चलिए बिना देरी के फटाफट से आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन मैं लेता हूं। चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, एक व्यक्ति अपने वेतन का एक बट्टा चार भाग खाने पर, शेष भाग एक बट्टा दो मकान किराए पर तथा शेष एक बट्टा छः भाग जो है परिवहन पे ये खर्च करता है। इसके बाद पंद्रह सौ रुपये इसके पास बचत होती है, यानी पंद्रह सौ रुपये बचाता है, तो वह मकान किराए पर कितना खर्च करता है यहाँ पे ये बताना है। देखिए उसका मकान किराए पर टोटल व्यय जो है अट्ठारह सौ हो जाएगा, डी करेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है। टू देखते हैं, पचास परसेंट अल्कोहल वाले साठ एम एल मिश्रण में कितनी पानी मिलाए जाए कि अल्कोहल की मात्रा तीस परसेंट हो जाए। तो इसमें जो है फोर्टी पर एम एल मिलाने पे अल्कोहल की मात्रा जो है थर्टी परसेंट हो जाएगी, ठीक है। अगला बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है देखिए, ए ए पाँच हज़ार रुपये लगाकर एक व्यापार आरंभ करता है तथा छः माह बाद आठ हज़ार रुपये लगाकर इसमें साझेदार बन जाता है, ठीक है। बी जो है यहाँ इसमें साझेदार बन जाता है आठ हज़ार रुपये लगा के। व्यापार आरंभ होने के आठ महीने के बाद सी भी इसमें सम्मिलित होता है और दस हज़ार रुपये लगा के इसमें सम्मिलित हो जाता है, इस, ये भी इसमें साझेदार बन जाता है। वर्ष के अंत में बी का लाभ छः हज़ार रुपये हो तो कुल जो है टोटल कितना प्रॉफिट हुआ होगा यहाँ पे ये बताना है। तो प्रॉफिट का जो है मार्जिन वो लगभग अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये होगा, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। फोर नंबर देखते हैं, यदि शांत जल में नाव की चाल दस किलोमीटर आवर है तथा धारा की चाल दो किलोमीटर आवर है तो धारा की दिशा में टू पॉइंट फाइव आवर्स यानी ढाई घंटे में कुल कितनी दूरी नाव जो है तय करेगी। तो नाव जो है टोटल डिस्टेंस जो ट्रेवल करेगा वो लगभग थर्टी किलोमीटर हो जाएगा, ए करेक्ट हो जाएगा। फाइव नंबर देखते हैं, एक शंक्वाकार तंबू की त्रिज्या सात मीटर तथा ऊंचाई चौबीस मीटर है, इसे बनाने में पाँच मीटर चौड़ा कितना कपड़ा लगेगा? तो इसमें जो पाँच मीटर चौड़ा लगभग एक एक सौ दस मीटर कपड़ा जो है इसमें खर्च हो जाएगा। सी करेक्ट हो जाएगा। सिक्स नंबर देखते हैं, हाल ही में भारतीय रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन सह सीईओ के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है, नियुक्त किया गया है? तो यहाँ जो है सुनीत शर्मा को यहाँ पे अपॉइंट किया गया है, ठीक है। ये पूर्व पूर्वी रेलवे जनरल मैनेजर रह चुके थे, ठीक है, सुनीत शर्मा, जिनको एक जनवरी 2021 से ये पदभार सौंप दिया गया है, ठीक है, तो ध्यान रखें। चलिए सेवन नंबर देखते हैं, क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है? तो ये जो व्यक्ति हैं वो हैं राजकमल झा, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। राजकमल झा को उनके उपन्यास the city and the sea के लिए रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 सम्मानित किया गया है, ठीक है। और ये जो उपन्यास है, ध्यान रखिए, निर्भया जो रेप कांड हुआ था उसके ऊपर आधारित है, ठीक है। और इस पुरस्कार के तहत उनको पाँच हजार डॉलर की राशि भी दी गई है। एट नंबर देखते हैं, यूएनडीपी द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान हासिल हुआ है? तो भारत का जो रैंकिंग है, जो स्थान है, वो है ऑप्शन नंबर सी एक सौ इकतीसवां, ठीक है। मानव विकास सूचकांक में एक सौ इकतीसवां इसको स्थान मिला है। और जो फर्स्ट रैंक की बात करें तो वो है नॉर्वे, ठीक है, नॉर्वे को फर्स्ट रैंक प्राप्त हुआ है। और लास्ट जो अगर हम बात करें, लास्ट जिसको मिला है वो है नाइजर, ठीक। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं, नाइन नंबर, विश्व के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण भारत में किस राज्य में किया जा रहा है? तो भारत का वो राज्य है एमपी, मध्य प्रदेश, ठीक है। यहीं पे खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर ओमकारेश्वर बांध पर 600 मेगावाट वाले दुनिया के सबसे बड़े तैरते हुए सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किया जा रहा है, ठीक है। और ये जो परियोजना है इसको उम्मीद किया जा रहा है ईयर 2020 से 23 के बीच में ये वर्किंग कंडीशन में रेडी हो जाएगा। टेन नंबर देखते हैं, पुस्तक the little book of encouragement के लेखक कौन है? The little book of encouragement के लेखक हैं दलाई लामा जी, सी करेक्ट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11, भारत में शीशे का दूसरा पुल बिहार के किस शहर में बनाया गया है? देखिए ध्यान रखें, भारत की बात हो रही है, इंडिया में शीशे का दूसरा पुल, ठीक है। तो दूसरा पुल जो बिहार बनाया गया है, लेकिन ये तो बिहार का पहला है, वो बनाया गया है राजगीर में। आप सभी जानते होंगे ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था और बिहार के लिए गौरव की बात है कि इतना बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर बिहार में बना है, ठीक है। बिहार भा, भारत में जो है शीशे का दूसरा पुल बिहार के राजगीर में ये बना है। देखिए इसकी जो अगर बात करें चौड़ाई की तो छः फुट है और लंबाई जो है पचासी फुट है, है ना। और ये ऐसा अपने आप में जो पहला पुल है जो बिहार में बनाया गया। और ऐसा ही डिट्टो ऐसा ही ग्लास पुल जो है सबसे पहला इंडिया में अगर कोई बना था वो था सिक्किम में बना था, ठीक है, ध्यान रखें ये एग्जाम में आ सकता है। सिक्किम में इससे पहले बन चुका है, ठीक है, सिक्किम में पेलिंग में ये बनाया गया है और इसके बाद उत्तराखंड के ऋषिकेश में लक्ष्मण झूला के निकट एक ग्लास ब्रिज का भी निर्माण किया जा रहा है, ठीक है, अभी वहाँ रेडी नहीं हुआ है, तो वो थर्ड नंबर हो जाएगा। पहला सिक्किम है, दूसरा राजगीर है, थर्ड में वो फिर उत्तराखंड का वो लक्ष्मण झूला के बाजू वाला हो जाएगा, ठीक है। ट्वेल्व देखते हैं, हाल ही में प्रारंभ की गई पीएम वाणी योजना का संबंध रिलेशन किससे है? तो वो जो है रिलेशन देखिए वाईफाई सुविधा से है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए नंबर तेरह देखते हैं, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस भारतीय राजनेता के जन्म दिवस को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो वो जो राजनेता है, याद रखें ये पूछा जा सकता है, वो राजनेता है सुभाष चंद्र बोस जी, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं फोर्टीन नंबर, फोर्टीन में क्या है? तो भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी जो है वो गुजरात में स्थापित की जाएगी, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मणिकरण पावर लिमिटेड कंपनी द्वारा भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी का स्थापना किया जाएगा। फिफ्टीन, फार्मूला टू रेस जीतने वाली पहले भारतीय रेसर कौन बन गए हैं? फार्मूला टू रेस जीतने वाले, तो ये जो बन गए हैं देखिए जेहान दारूवाला बन गए हैं, एक करेक्ट हो जाएगा। भारतीय ड्राइवर हैं ये जेहान दारूवाला, ठीक है। इन्होंने खासिर को, यानी बहरीन के ये ड्राइवर हैं खासिर को, खासिर ग्रैंड प्री के दौरान इन्होंने इसको हरा के इतिहास रचा है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। जेहान दारूवाला फार्मूला टू रेस जीतने वाले पहले ये भारतीय बन गए हैं एफ टू रेस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं सिक्सटीन, किस तिथि को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है? तो वो जो है याद रखें twenty second of May, D number हमारा करेक्ट हो जाएगा। सत्रह नंबर, वर्ष 2020 का साहित्य में नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो वर्ष 2020 का साहित्य में नोबेल पुरस्कार की अगर हम बात करें तो वो है लुइस ग्लिक, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अट्ठारह नंबर देखते हैं, एशियाई खेल 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो एशियाई खेल 2022 का आयोजन जो है वो चाइना में किया जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 2022 में होने वाला है उन्नीसवां एशियाई खेल, जो एक बहु खेल प्रतियोगिता होती है जिसमें बहुत सारे स्पोर्ट्स खेले जाते हैं, ये चाइना में होने वाला है 10 सितंबर से 25 सितंबर 2022 तक, ठीक है। और इसका अगर शुभंकर की बात करें तो कांगकोंग होगा, कांगकोंग, लियानियान और चेनचेन होंगे, ये तीन होंगे, कांगकोन, लियानलियान और चेनचेन, ठीक। 90 नंबर देखते हैं, संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? तो ये याद रखें, ये जो है भारत और अमेरिका के बीच में आयोजित किया जाता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास जो है ये इंडिया और अमेरिका के बीच में होता है, ठीक है। आठ से इक्कीस फरवरी के बीच राजस्थान में आयोजित ये किया गया था।
नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं हम। 20 नंबर क्या है, बजट 2021-22 में कितने उम, कितनी उम्र से अधिक व्यक्तियों को कर से छूट का प्रावधान किया गया था? तो ये जो है 75 वर्ष से ऊपर वाले आयुओं को वाले लोगों को टैक्स रिलैक्सेशन जो है देने की बात करी गई थी। नेक्स्ट बढ़ते हैं 21, विश्व आर्थिक मंच की विशेष वार्षिक बैठक का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो इसका आयोजन जो है विशेष आयोजन ये सिंगापुर में किया जाएगा। ये हमारा twenty, sorry option number A हमारा करेक्ट हो जाएगा 21 का, ठीक है। 22 देखते हैं, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ बीईसीए यानी basic exchange and cooperation agreement समझौता पर साइन करा है? तो ये जो है अमेरिका के साथ ये एग्रीमेंट जो है साइन हुआ है। डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 23, हाल ही में डॉक्टर वी शांता का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो याद रखें उनका संबंध जो है आ, मेडिकल से था, चिकित्सा से था। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। 24 नंबर, बिहार का पहला राजकीय पक्षी महोत्सव कलरव किस जिले में आयोजित किया गया? तो पहला जो महोत्सव है याद रखिए जमुई में आयोजित हुआ था। डी हमारा बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जनवरी दो हज़ार इक्कीस में जो है बिहार का पहला राजकीय पक्षी मनाया गया था और इसे जमुई के नागी नकटी पक्षी विहार में मनाया गया था। ये याद रखें, पक्षी विहार का नाम याद रखें, पूछा जाएगा, मैं आपको लिख के देता हूँ, ये पूछा जाएगा। तो इस महोत्सव का आयोजन जो है नागी नकटी पक्षी विहार में किया गया था, जिसका उद्देश्य लोगों को पक्षियों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक करना था। 25 देखते हैं, एस फोर हंड्रेड एक्चुअली एक है क्या? तो एस फोर हंड्रेड याद रखें एक वायु रक्षा आ, मिसाइल प्रणाली है, ठीक है। ये एयर डिफेंस सिस्टम है। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, जो कि रशिया से लिया गया एस फोर हंड्रेड, ठीक है। 26 यूएस ओपन 2020 में महिला एकल का खिताब किन्होंने जीता है? तो महिला एकल का खिताब याद रखें नाओमी ओसाका ने जीता है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, है ना। तो यूएस ओपन 2020 ये हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, याद रखें, है ना। और पुरुष एकल विजेता की अगर हम बात करें तो डोमिनिक थियम हो जाएगा, महिला एकल नाओमी ओसाका, ठीक। चलिए 27 देखते हैं, वर्ष 2020 में जी ट्वेंटी देशों का शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया गया? तो ये जो आयोजित किया गया वो सऊदी अरब की अध्यक्षता में आयोजित किया गया, सी करेक्ट हो जाएगा। 28 सब्जियों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है कौन? तो वो जो पहला राज्य है वो केरल बन गया है। डी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं 29, किस वर्ष तक देश में सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो वो जो ईयर है वो है 2022, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। 30 नंबर, भारत का कौन सा हवाई अड्डा पूरी तरह सौर ऊर्जा संचालित पहला हवाई अड्डा बन गया है? तो वो जो हवाई अड्डा है वो याद रखें पुदुचेरी हवाई अड्डा है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, है ना। तो पुडुचेरी हवाई अड्डा जो है पूरी तरह से बिल्कुल ही सोलर एनर्जी पे चलने वाला ये एयरपोर्ट बन चुका है, ठीक है, जो कि विमान प्राधिकरण यानी ए ए आई का पहला हवाई अड्डा बन गया है, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 31, निम्नलिखित से किसमें हाइड्रोजन बंधन नहीं होता है, हाइड्रोजन बाउंड नहीं होता है? तो वो याद रखें एच टू एस में नहीं होता है, डी करेक्ट हो जाएगा हमारा। 32, लूनर कॉस्टिक के नाम से जाना जाता है क्या? तो लूनर कॉस्टिक के नाम से जाना जाता है सिल्वर नाइट्रेट, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं 33, निम्नलिखित में सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व कौन सा है? तो सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला जो तत्व है वो है क्लोरीन, ए करेक्ट हो जाएगा। 34, ग्रोनाकाइट किसका अयस्क है? तो ग्रोनाकाइट जो है याद रखें कैडमियम का अयस्क है, ये बी हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 35, गन मेटल मिश्र धातु के अवयव हैं, किसके अवयव हैं? तो गन मेटल जो है याद रखें ये तांबा, जिंक और टीन से मिलकर बनते हैं, ये इन्हीं तीनों का मिश्र धातु होता है गन मेटल, ठीक है। 36, किस रासायनिक यौगिक को कांच में मिला देने से कांच का रंग गहरा नीला हो जाता है? तो वो जो रासायनिक यौगिक है वो है cobalt oxide, option number B correct हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 37, यूरोपा निम्न में से किस ग्रह का उपग्रह है? तो यूरोपा जो है ध्यान रखें ये बृहस्पति का उपग्रह है, 37 करेक्ट हो जाएगा। गैनीमीड, आयो, यूरोपा, कैलिस्टो, अल्मीथिया ये सारे जो हैं बृहस्पति ग्रह के उपग्रह हैं, ठीक। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं 38, क्या है? शरद विषुव की स्थिति कब होती है? देखिए शरद विषुव की स्थिति अगर हम बात करते होता है 23 सितंबर को, ठीक है। 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य विषुवत रेखा पर लंबवत बिल्कुल पड़ता है और चमकता है, और ऐसी स्थिति में सर्वत्र हर तरफ दिन व रात की अवधि बराबर हो जाती है, ठीक है। और दिन और रात की अवधि के बराबर होने पर जो मौसम की समानता के कारण इसे विषुवत या सम रात दिन कहते हैं, ठीक है। 21 मार्च को बसंत विषुवत की स्थिति होती है और 23 सितंबर को शरद विषुवत की स्थिति होती है। 39, मेयाना ज्वालामुखी ये कहाँ पे है? तो मेयाना ज्वालामुखी याद रखिए ये है फिलीपींस में, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं 40, क्या है? निम्नलिखित से कौन सी जल संधि अंडमान सागर एवं दक्षिण चीन सागर को एक दूसरे से जोड़ती है? तो वो जो जल संधि है वो है मलक्का जल संधि, ए करेक्ट हो जाएगा। 41, ग्रैंड कैनियन बांध किस नदी पर ये स्टैब्लिश्ड है? तो ये जो है याद रखें कोलोराडो नदी पर ये स्टैब्लिश्ड है, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले की ओर बढ़ते हैं 42, निम्नलिखित में से कौन एक प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा नहीं है? तो ठंडी जलधारा जो नहीं है वो याद रखें अलास्का की धारा जो है ठंडी जलधारा नहीं है, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 43, भारतीय मानक समय रेखा में निम्न में से किस राज्य से होकर ये मानक रेखा समय गुजरती है? तो वो जो राज्य है वो है उड़ीसा, ए करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं 44, भारतीय भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु क्या है? तो भारतीय भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु अगर बात करें तो केप कोमरीन है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। केप कोमरीन भारतीय मुख्य भूमि का सबसे साउथर्न मोस्ट पॉइंट है, जो कि कन्याकुमारी तमिलनाडु में ये स्थित है, है ना। और इंदिरा पॉइंट या पिंगमिलैया पॉइंट की बात करें तो ये भारत की मुख्य भूमि से दूर दक्षिणतम बिंदु है ये, ठीक है, जो अंडमान निकोबार आइलैंड समूह के आसपास ये मिलता है, वहीं पे ये है, और ग्रेट निकोबार द्वीप में ये स्थित है, ठीक है। अंडमान निकोबार आइलैंड और ग्रेट निकोबार द्वीप के बीच में वहाँ पे ये स्टैब्लिश्ड है। 45 निम्नलिखित से किस देश के साथ पश्चिम बंगाल राज्य की सीमा नहीं लगती है? तो वो जो राज्य है वो है म्यांमार, बी करेक्ट हो जाएगा। पश्चिम बंगाल की राज्य की जो सीमा है वो तीन देशों के साथ लगती है, भूटान, नेपाल और बांग्लादेश, ठीक। अगला देखते हैं, अगला हमारा क्या है 46, मुलिंगला दर्रा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में ये है? तो ये जो है उत्तराखंड में है, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 47, टोन्स किस नदी की सहायक नदी है? टोन्स जो है वो याद रखें यमुना की सहायक नदी है, बी करेक्ट हो जाएगा। टोन्स नदी यमुना की सहायक नदी है ना। चंबल, सिंध, बेतवा, केन, हिंडन, सेंगर, रिहंद, यमुना की ये सारी की सारी जो है अन्य सहायक नदियों में से एक है, मतलब इन्हीं सब का नाम है, ठीक है। 48 दुग्ध धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये जलप्रपात है ये नर्मदा नदी पर स्थित है, बी करेक्ट हो जाएगा। 49 निमाड़ी निम्नलिखित में से किसकी नस्ल है? तो निमाड़ी जो है ये एक गाय की नस्ल है, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं 50 नंबर, निम्नलिखित में से किस लौह अयस्क में लोहे का अंश सर्वाधिक होता है? तो लोहे का जो अंश है याद रखें मैग्नेटाइट में होता है, सी हमारा यहाँ बिल्कुल ही सही हो जाएगा। 51 देखते हैं, भारत में कौन सा राज्य ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो भारत का वो राज्य जो ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करता है वो है राजस्थान, बी हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 52 शक्ति की बीमा क्या है? तो शक्ति की जो बीमा है याद रखें शक्ति की बीमा है M L square T Q, ठीक है, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 53 ध्वनि का तारतम्य निर्भर किस पे करता है? तो ध्वनि का तारतम्य जो है वो निर्भर करता है आवृत्ति पर, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 54 देखते हैं, वाहनों में साइड मिरर के रूप में निम्न से किस दर्पण का यूज किया जाता है? तो साइड मिरर के रूप में हमेशा याद रखें उत्तल दर्पण का यूज होता है, बी हमारा एकदम करेक्ट हो जाएगा। 55 प्राथमिक इंद्रधनुष में कौन सा रंग अंदर की ओर होता है? तो प्राथमिक इंद्रधनुष में अंदर की ओर जो रंग होता है वो होता है बैगनी, बी हमारा बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा 56 निम्नलिखित से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग है, सॉरी विद्युत चुंबकीय तरंग है, तो इनमें जो तरंग विद्युत चुंबकीय वो है एक्स तरंग, डी करेक्ट हो जाएगा। 57 दृश्य विकिरण की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो दृश्य विकिरण की खोज जो है हमेशा याद रखें न्यूटन भाई साहब ने करा था, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दृश्य विकिरण की खोज जो है तरंगदैर्ध्य उनचालीस अंगस्ट्रॉम और से लेके अठहत्तर सौ अंगस्ट्रॉम के बीच में ये होता है, ठीक। 58 देखते हैं, 58 में क्या बोल रहा है देखिए, संविधान के अनुच्छेद एक के अंतर्गत यूनियन ऑफ स्टेट्स में निम्न में से कौन सम्मिलित है? तो यूनियन ऑफ स्टेट्स में जो सम्मिलित है ये याद रखें सिर्फ और सिर्फ राज्य ही सम्मिलित है, ए करेक्ट हो जाएगा। 59 देखते हैं, संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है? तो भारत का जो भाग है वो है भाग सी, भाग तीन, ठीक है। संविधान का भाग तीन में वर्णित मूल अधिकारों को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। 60 नंबर देखते हैं, संसदीय प्रणाली में शून्यकाल किसकी देन है? तो संसदीय प्रणाली में शून्यकाल हमेशा याद रखें, गर्व वाली बात है, इंडिया का ये देन है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। 61 देखते हैं क्या है, तमिलनाडु सरकार केंद्र राज्य संबंधों में सुधार के लिए राजमन्नार समिति की गठन इन्होंने कब करा था? तो राजमन्नार समिति का गठन इन्होंने याद रखें 1970 में करा था, बी करेक्ट हो जाएगा। बासठ नंबर, निम्न में से किस वर्ष भारत में राष्ट्रीय आपातकाल लागू हुआ? तो भारतीय भारत में राष्ट्रीय आपातकाल जो लागू हुआ वो हुआ था 1965 में, ये हमारा यहाँ बिल्कुल ही सही हो जाएगा। 63 देखते हैं, द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग की गठन जो है ये हुआ था बीपी मंडल की अध्यक्षता में, बी हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 64 देखते हैं क्या है, सदन की अनुमति के बिना कोई भी सदस्य कितनी अवधि से अधिक समय के लिए सदन की बैठक में अनुपस्थित रहता है तो सदन उसका पद रिक्त कर सकता है। तो ये याद रखें हमेशा, खैर यहाँ तो ऑप्शन ही नहीं है तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ हो जाएगा, देख लें समझ लें, ठीक है। यदि कोई भी सदस्य सदन की अनुमति के बिना 60 डेज 60 दिन, ठीक है, यानी कि दो मंथ बोल लीजिए, ठीक है, दो महीना से अधिक समय के लिए बैठक में भाग नहीं लेता है तो सदन उसका पद रिक्त घोषित कर सकता है और उसकी सदस्यता को खत्म कर सकता है। 65 किस अनुच्छेद के तहत राज्यसभा संसद को राज्य सूची के विषय पर विधि बनाने हेतु अधिकृत कर सकती है? तो वो जो सब्जेक्ट है, वो जो वो जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल नंबर दो सौ उनचास, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो दो सौ उनचास के तहत राज्यसभा को यह शक्ति प्राप्त है कि वह राज्य सूची में सम्मिलित विषय पर विधि बनाने के लिए संसद को अधिकृत कर सकती है, उसको बोल सकती है। 66 देखते हैं क्या है, न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी, ठीक है, की अवधारणा किस समिति द्वारा दी गई? तो ये अवधारणा जो है दी गई है, याद रखें, लक्ष्मीकांत झा समिति द्वारा, डी करेक्ट हो जाएगा। 67 भारत में पहली बार जेंडर बजट कब पेश किया गया? तो भारत में पहली बार ये जो बजट है पेश हुआ था 2005 से 6 में, बी हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 68 देखते हैं, निम्न में से कौन बहुआयामी गरीबी सूचकांक के आयामों में शामिल नहीं है? तो ये जो शामिल नहीं है यह है खुशहाली, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। यूएनडीपी द्वारा जारी जो होता है बहुआयामी गरीबी सूचकांक, इसमें जो है स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन निर्वाह स्तर को देखा जाता है और इसमें खुशहाली शामिल नहीं है। 69 उद्देश्य निर्यात का अर्थ क्या होता है? तो उद्देश्य निर्यात का जो अर्थ होता है वो होता है सेवाओं का निर्यात। ए नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा। सत्तर नंबर देखते हैं, शारदा अधिनियम किसके रिलेटेड है ये? तो शारदा अधिनियम जो है ये बाल विवाह से रिलेटेड है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये कब आया था? 1930 में ये आया था, ठीक है। हरिविलास शारदा के प्रयत्नों के बल से बाल विवाह निषेध कानून शारदा अधिनियम लागू ये करा गया था और इस अधिनियम के द्वारा लड़कियों की जो शादी की जो मिनिमम एज 14 इयर्स थी उसको बढ़ा के 18 इयर्स कर दी गई है ना, जो आज भी है। इकहत्तर नंबर, स्वराज शब्द का प्रथम बार प्रयोग कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया? तो कांग्रेस का जो अधिवेशन था जिसमें करा गया वो था कोलकाता अधिवेशन 1906। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बहत्तर नंबर, गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह किस वर्ष शुरू किया था? तो गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह जो है उन्नीस सौ चालीस में शुरू, चालीस में शुरू किया था। ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत 1940 में की थी महात्मा गांधी ने, ठीक है। तिहत्तर, त्रिपुरा संकट के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो त्रिपुरा संकट के बाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, हमेशा याद रखें राजेंद्र प्रसाद जी बने थे। सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं, 74, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ किस वेद से रिलेटेड है? तो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ जो है ये यजुर्वेद से रिलेटेड है। बी हमारा बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। 75 नंबर, कथा सिरी, अ, कथा सरित सागर की रचयिता कौन थे? तो कथा सरित सागर के रचयिता जो है वो है सोमदेव। ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। इस रचना में मौर्य काल के विषय में जानकारी मिलती है हम लोगों को। अगला देखते हैं छिहत्तर नंबर 76, कौन सा हड़प्पा स्थल घग्गर नदी के किनारे में बसा हुआ है? तो वो जो है कालीबंगा है। सी करेक्ट हो जाएगा। 77 नंबर, उदायन किस वंश का शासक था? तो उदायन जो है याद रखें हर्यक वंश का शासक था। ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उदायन हर्यक वंश का शासक था, याद रखें इस बात को। और उसने गंगा तथा सोन नदी के संगम पर पाटलिपुत्रा नाम का नगर की स्थापना की थी। तो ये भी क्वेश्चन आएगा और आता भी है, बहुत बार आया हुआ है कि पाटलिपुत्रा नगर को किसने बसाया? तो उदायन ने ही बसाया था, याद रखें इस बात को, है ना। और उसे अपनी राजधानी बनाया था। उदायन कहाँ का था, किस वंश का था? तो हर्यक वंश का था। 78, गुप्त संवत की शुरुआत किसने की थी? तो गुप्त संवत की शुरुआत याद कर ले, ये करा था चंद्रगुप्त फर्स्ट ने। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, है ना। कब इसने करा था? तो 319 ईसा पूर्व से, ईस्वी में, सॉरी not ईसा पूर्व, ईस्वी में इसने स्टार्ट करा था, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं 79, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी जो है वो लाहौर थी, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 80 नंबर, दीवाने आरिज नामक सैन्य विभाग का गठन किसने किया था? तो ये विभाग का गठन जो किया था वो बलबन ने किया था। इसी ने लौह एवं रक्त की भी नीति करी थी, इसने सजदा पाबौस की प्रथा भी डाला था, है ना। तो ये, ये बलबन जो है काफ़ी ही क्रूर और इम्पॉर्टेंट, ये एक तरीके से इसको आप रूलर बोल सकते हैं। बहुत मतलब इसके टाइम में बहुत सारी चेंजेस हुई थी। तो इसका जो रीज़न है याद रखें, बलबन इसको बेसिकली अपने लौह एवं रक्त की नीतियों की वजह से सजदा पाबौस प्रथा इसने स्टार्ट करा था इन सब चीज़ों से। और ये जो है दीवान अरिज नामक सैन्य विभाग इसने स्थापित करा, इस वजह से भी इसको जाना जाता है। ये इतना क्रूर था कि अपने सैनिकों को लेके ना, मतलब ये अपने सैनिकों के फिटनेस पे बहुत ध्यान देता था, ठीक है। ये मतलब खुद भी सुबह सुबह बिल्कुल ही मतलब पाँच बजे उठ जाता था, साढ़े चार पाँच बजे, और अपने सारे सैनिकों को मतलब पैदल ये मार्च करवाता था, खुद घोड़े पे होता था और ये खुद जो है मीलों तक उनको लेके जाता था। ये इसलिए जाता था कि अगर कोई अगर इनका एम्प्लॉय लेके जाए तो हो सकता है सैनिक जो है थोड़ा मतलब ये गुठली मार ले, इसलिए ये बिल्कुल अपने निगरानी में सबको बिल्कुल बोलते हैं फिजिकल फिटनेस के लिए पैदल लेके मीलों तक जाता था और फिर वापस आता था। मतलब सारे सैनिकों को अपना जूस चूस लेता था ये हर रोज, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब एक तरीके से इसको क्रूर शासक की संज्ञा दी गई है। 81 देखते हैं, तारीख फिरोज शाही की रचना किसके द्वारा की गई थी? तारीख फिरोज शाही की जो रचना है याद रखिए करा गया था जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा, बी करेक्ट हो जाएगा, तारीख फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी। 82 सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा किस वर्ष की गई? तो सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा जो है ये हुआ था याद रखिए 1932 में, सी करेक्ट हो जाएगा। अगस्त 1932 की ब्रिटिश प्रधानमंत्री रेमजे मैकडोनल्ड ने सांप्रदायिक पंचाट या सांप्रदायिक निर्णय, जो इंग्लिश में इसको बोला जाता है कम्युनल अवार्ड और मैकडोनल्ड अवार्ड, इसकी घोषणा की थी। और ये अंग्रेजों द्वारा भारत में अपनाई गई फूट डालो और राज करो की नीति पर एक अन्य इसका जो है एग्जाम्पल है, इसको आप बोल सकते हैं। इससे रिलेटेड काफ़ी डिटेल में आपको पढ़ना होगा तब इसको आप समझ पाएंगे। अभी वीडियो में अगर मैं बताने बैठूंगा तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो मैं यही बोलूँगा कि आप भी थोड़ा अपने ओर से रिसर्च करें, नेट पे ये सांप्रदायिक पंचाट या कम्युनल अवार्ड क्या था अंग्रेजों के द्वारा, ये जरूर सर्च करें, ठीक है। 83 खेड़ा का युद्ध कब हुआ था? देखिए खेड़ा का जो युद्ध है ये हुआ था 1707 में, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 83 देखते हैं, निम्न में से किस जंतु के गमन के लिए कूटपाद पाए जाते हैं? तो वो जो है याद रखें अमीबा है, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। 85 सरसों किस कुल का पौधा है? तो सरसों जो है याद रखें ये है क्रूसीफेरी का पौधा, क्रूसीफेरी कुल का ये पौधा है, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अगला देखते हैं, अगला हमारा क्या है? अगला है 86, क्लोरोफिल में पाए जाने वाला धातु कौन सा धातु है? तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 87, त्रिवल, त्रिवलनी कपाट पाया जाता है किसमें? त्रिवलनी कपाट जो है ये पाया जाता है दाईं अलिंद एवं दाएँ निलय के बीच में, राइट, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं, नेक्स्ट है 88, मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर का संतुलन बनाए रखता है एवं ऐच्छिक पेशियों के संकुचन में ये नियंत्रण करता है? तो वो जो है सेरेबेलम है, बी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 89, पायरिडॉक्सिन निम्न में से किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो पायरिडॉक्सिन जो है याद रखें विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम है, सी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं 90 नंबर, किस अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्विसदनीय नामक विधायिका की स्थापना स्था, स्थापित की गई? ठीक है, किस अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्विसदन नामक विधायिका स्थापित की गई? तो ये जो है स्थापित जो किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1990 1919 के द्वारा स्थापित किया गया था, ठीक है। ये 1919 भारत सरकार अधिनियम आया था जिसमें केंद्र में द्विसदन नामक विधायिका की स्थापना करी गई थी और विधान परिषद का स्थान इसके स्थान पे राज्य परिषद तथा विधानसभा वाले द्विसदन नामक विधानमंडल से ले लिया गया था इसको, ठीक है। 91 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव के लिए किन्हें प्रस्तुत किया गया था? तो उद्देश्य प्रस्ताव के लिए याद रखें जवाहरलाल नेहरू को प्रस्तुत किया गया था, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 13 दिसंबर 1946 को जो है उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था और उद्देश्य प्रस्ताव को 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकृति मिल गई थी। 92 भारतीय संविधान में राज्यसभा के सदस्यों का आ, की निर्वाचन प्रक्रिया किस देश के संविधान से ग्रहित करी गई है, यानी कॉपी किया गया है? तो ये जो किया गया है साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से इसको उठाया गया है, कॉपी पेस्ट किया गया है। चलिए अगला देखते हैं 93, प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो प्रोटेम स्पीकर की जो नियुक्ति है वो याद रखें राष्ट्रपति के द्वारा होती है, सी करेक्ट हो जाएगा। प्रोटेम स्पीकर पहले समझिए क्या होता है। तो प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति लोकसभा के आम चुनाव के बाद यानी जनरल इलेक्शंस के बाद राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और ये जो है सामान्यतः लोकसभा का जो सबसे वरिष्ठ, सबसे बुजुर्ग जो सदस्य होता है, मतलब एज में नहीं भाई, एज और एक्सपीरियंस दोनों वाइज, ठीक है, तो उसी को जो है लोकसभा के नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ ग्रहण करवाने के लिए प्रोटेम स्पीकर के पद पर नियुक्त किया जाता है। और लोकसभा का अध्यक्ष का जैसे ही चयन होता है ये ऑटोमेटिक प्रोटेम स्पीकर की बर्खास्तगी हो जाती है। मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हैं प्रोटेम स्पीकर एक तरीके से टेम्पररी स्पीकर होते हैं लोकसभा में। जैसे ही लोकसभा स्पीकर की नियुक्ति हो जाती है, चुनाव हो जाता है, उसके बाद फिर ये हट जाते हैं और फिर परमानेंटली लोकसभा स्पीकर फिर संबोधन दिया करते हैं। 94 सैन जोन्स निम्न में से किस देश की राजधानी है? तो सैन जोन्स जो है कोस्टा रिका की राजधानी है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। 95 दंपा वन्यजीव अभयारण्य ये किस स्टेट में है? तो ये याद रखें मिजोरम में है दंपा वन्यजीव अभयारण्य, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 96 भारत सरकार ने वन संरक्षण नीति जो है किस ईयर में ये लागू किया? तो ये भारत सरकार ने लागू किया था 1952 में, भी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और याद रखें 1988 में ये जो 1952 में वन भारत सरकार जो वन संरक्षण नीति लागू करी थी, ये उन्नीस सौ अट्ठासी में दोबारा से इसको क्या किया गया, तो संशोधित किया गया था, ठीक है। इसमें कुछ रिफाइन किया गया, चीज़ें बहुत उल्टी पुल्टी थी तो इसमें और भी कुछ चीज़ें ऐड ऑन कर, एड ऑन करी गई, कुछ घटाई गई, ठीक है। 97 राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान ये है कहाँ पे? तो ये जो है याद रखें लखनऊ में है, ये करेक्ट हो जाएगा। 98 विश्व मौसम विज्ञान संगठन का हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय जो है ये है जिनेवा में, एक करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं 99 सत्रिया निम्न में से किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है? ठीक है, तो सत्रिया जो है ये असम की शास्त्रीय नृत्य शैली है, एक करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 100, डेनमार्क की संसद किस नाम से ये प्रसिद्ध है? तो डेनमार्क की संसद जो है ये फॉल्केटिंग के नाम से प्रसिद्ध है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। द फॉल्केटिंग बोल के इसको बुलाया जाता है डेनमार्क की संसद को। तो फ्रेंड्स ये था हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 6, जिसका कट ऑफ मार्क्स था 72। उम्मीद करता हूँ आप सबने इसको कंप्लीट किया होगा और इस कट ऑफ से भी ज़्यादा आपने अच्छा स्कोर किया होगा। तो लाइक करके अपने अटेंडेंस को दर्ज करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज के इस वीडियो में फिलहाल तो बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.